Electrode potential को हम एग्जांपल से समझेंगे। हमने यहाँ पे एक बीकर लिया हुआ है और उस बीकर में जिंक एसओ फोर डाल दिया है। जिंक एसओ फोर में हमने जिंक की रॉड डाल दी, क्योंकि हमने अभी पढ़ा डेफिनेशन में कि जो मेटल आप लेंगे उसी मेटल का मेटल सॉल्ट भी होना चाहिए, उसी में आपको मेटल डिप करना है। ऐसा करते ही क्या होता है, जिंक के अंदर एक टेंडेंसी होती है कि जिंक के रॉड के जो एटम होते हैं वो निकल करके सॉल्यूशन में जिंक टू प्लस में जाने लग जाते हैं। ऐसा करते वक्त वो दो इलेक्ट्रॉन जो है रॉड के ऊपर छोड़ जाते हैं। अभी हमने सिर्फ आपको एक एटम के लिए ऐसी बात बताई कि जिंक जो है जिंक टू प्लस में कन्वर्ट हो रहा है, लेकिन जिंक की रॉड के बहुत सारे एटम ऐसा कर रहे होंगे कि वो खुद निकल करके कहाँ आ जाएंगे, इलेक्ट्रोलाइट में, और अपने आप को जिंक टू प्लस बना देंगे और हर बार वो दो इलेक्ट्रॉन रॉड के ऊपर छोड़ करके जाएंगे। तो इस तरीके से जो रॉड होती है वो नेगेटिवली चार्ज हो जाती है।